ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आपके घर में पैसों की कमी है, यानी कि पैसा आपके घर में टिकता ही नहीं है, रुकता ही नहीं है, तो पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के आपको समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। बस तेरह तारीख या फिर चौदह तारीख को आपको एक बहुत ही छोटा सा उपाय करना है। दो बूंद गंगा जल डाल करके एक छोटा सा उपाय है, करके देखिएगा, आपको फायदा ज़रूर मिलेगा। लेकिन सबसे पहला काम आपको वीडियो को लाइक करना है। आवाज़ आप मेरी पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से वीडियो पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। देखो मैंने क्यों स्क्रीन पर लिखा था कि तेरह तारीख और चौदह तारीख दोनों दिन में से कभी भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, इसलिए सामने आपके सामने पंचांग खुला है जिसमें तिथि लिखी है शुक्ल पक्ष एकादशी, जो कि तेरह मार्च को सुबह दस बजकर के बाईस मिनट से शुरू हो रही है और चौदह मार्च को दोपहर में बारह बजकर के पाँच मिनट तक है। यानी कि तेरह तारीख से आप दस बजकर के सुबह दस बजकर के बाईस मिनट सुबह से और चौदह तारीख को दोपहर बारह बजकर के पाँच मिनट तक इस उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको क्या चाहिए, आपको लेना है कोई सा भी एक जल का पात्र, चाहे तो आप लोटा ले लें, ग्लास ले लें, कटोरी ले लें, जो भी आपकी इच्छा है, ठीक है। फिर क्या करिएगा, इस लोटे में आपको डालना है सात बेलपत्र। कितने? सात। बेलपत्र के बारे में आपको विशेष ध्यान देना है, वो ये है कि बेलपत्र कहीं से भी कटी फिटी हुई नहीं होनी चाहिए, पुरानी नहीं होनी चाहिए, बहुत ही प्यारी प्यारी सुंदर सुंदर बेलपत्र लीजिएगा। इतनी बात समझ में आई। अब के बाद इसी लोटे में आपको डालना है गंगा जल। यहाँ पर स्क्रीन पर आपको दिख रहा है गंगा जल डालना है। अगर आपके पास, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके पास गंगा जल ज़्यादा मात्रा में है तो आपको ज़्यादा गंगा जल लेना है। अगर आपके पास गंगा जल कम मात्रा में है तो आप इस लोटे में पानी डाल लीजिएगा और उसके बाद दो चार दस चम्मच आप गंगा जल डाल लीजिएगा। लेकिन अगर आपके पास भरपूर मात्रा में गंगा जल है तो पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसमें गंगा जल डालिएगा और सात बेलपत्र डाल दीजिएगा, ठीक है। बस इतना ही काम इसमें करना है। और उसके बाद क्या करना है, जो लोटे का जल है, जो लोटे का पात्र में जल है, उस जल को जो नंदी बाबा का ये उठा हुआ पैर है, ऊंचे वाला पैर है, इस पैर पर उस जल को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए चढ़ा देना है एकादशी के दिन। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। जल यहां पर आपने चढ़ा दिया। अब आपके पास लोटे में क्या बचेगा, आपके पास लोटे में बचेगा बेलपत्र। उस बेलपत्र को महादेव को शिवलिंग पर आप चढ़ा देंगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए। अब वो बेलपत्र आप चढ़ाएंगे कैसे, इसका भी बहुत ज्यादा विशेष ध्यान रखिएगा। देखिए आपके सामने फोटो दिख रही है, जैसे मैंने अपने हाथ में देखिए कैसे पकड़ रखा है, इसी तरीके से आपको भी पकड़ना है बेलपत्र को, और उल्टा वाला भाग ऊपर रहेगा, सीधा वाला भाग नीचे रहेगा। यानी कि जो सीधा वाला भाग है बेलपत्र का वो महादेव के ऊपर रहेगा और उल्टा वाला भाग ऊपर रहेगा। ध्यान से एक बार देख लीजिए इस बेलपत्र को किस तरीके से चढ़ाया गया है, ठीक है। इसी तरीके से चढ़ाइएगा और जो बेलपत्र की डंडी हो वो आपकी तरफ होनी चाहिए, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा। बस इतनी सी ही छोटी सी बात थी। उम्मीद करता हूं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छा समझ में आए। तो आप 13 तारीख या फिर 14 तारीख, इन दोनों दिनों में से कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं अगर आपके घर में पैसों की कमी है, धन दौलत की कमी है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें। कुछ भी पूछना हो तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछें या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं the Natural Planet 108, वहाँ पर आप मुझसे बातें कर सकते हैं। और हाँ, आवाज़ आप मेरी पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।